बालों में इस तरह से लगाएं मेहंदी, बालों का झड़ना तुरंत ही बंद हो जाएगा। बाल बहुत ही खूबसूरत, चमकदार और मजबूत होंगे। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Ayurved के health and beauty secret में। गाइस, आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ ऐसा Henna hairpack जो कि आप इस तरह से बनाकर अपने बालों में लगाएंगे तो आपके बालों के झड़ने टूटने की प्रॉब्लम बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। बाल बहुत ज़्यादा मजबूत होंगे, स्वस्थ होंगे, बालों में बहुत अच्छा कलर भी आएगा और बालों में बहुत अच्छी चमक भी आएगी, साथ ही बालों की लेंथ भी बढ़ेगी। सो गाइस, वीडियो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल और इंटरेस्टिंग है, तो प्लीज़ वीडियो को पूरा जरूर देखिए। वीडियो ज़रा भी हेल्पफुल लगता है, ज़रा भी आपके लिए वैल्यूएबल लगता है तो प्लीज़ इसे लाइक जरूर करिएगा। अभी तक आपने मेरे चैनल को SCRIBE नहीं किया तो प्लीज़ चैनल SCRIBE करें, बेल आइकन को दबाएं इसी तरह की यूजफुल वीडियो देखते रहने के लिए। इसके अलावा आपकी कोई हेयर या स्किन से रिलेटेड प्रॉब्लम है तो हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा गाइस, हम जरूर रिप्लाई करेंगे। सो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड, इस Henna hairpack को बनाने के लिए सबसे पहले हम वाटर तैयार करेंगे और इस वाटर में क्या-क्या चीज़ें हम डालेंगे ये, ये जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। बहुत सारी चीज़ें मैं इसमें डालने वाली हूँ जो हमारे हेयर ग्रोथ को भी प्रमोट करेंगे, हेयर फॉल को भी कंट्रोल करेंगे। तो यहाँ पर मैंने दो छोटे चम्मच चाय पत्ती डाल दिया है जो कि हमारे बालों में खूबसूरत ब्राउनिश कलर लाता है। उसके बाद दो छोटे चम्मच मैं यहाँ पर कॉफ़ी ले रही हूँ, ये भी हमारे बालों में ब्राउन कलर लाता है। अगर बाल आपके वाइट हैं तो इनका यूज करने से आपके बालों में बहुत अच्छा कलर आता है। आपके सफ़ेद बाल भी धीरे धीरे काले होने लगते हैं, जिनके बाल समय से पहले सफ़ेद होने लगे उनके बाल धीरे धीरे काले होने लगते हैं। कॉफ़ी और चाय पत्ती की क्वांटिटी आप और बढ़ा सकते हैं, अगर आप डार्क कलर चाहते हैं तो आप इसकी क्वांटिटी दुगना कर सकते हैं। उसके बाद एक चम्मच मैंने यहाँ पर लिया है कलौंजी यानी कि ब्लैक अनियन सीड। एक चम्मच मैंने यहाँ पर मेथी दाना लिया है। दोनों ही चीज़ें हमारे हेयर ग्रोथ को तेज़ी से प्रमोट करती हैं। अगर आपके बाल झड़ रहे हैं, टूट रहे हैं तो ये आपके बालों के झड़ने टूटने की प्रॉब्लम को भी बहुत जल्दी से रिड्यूस करती हैं। हमारे बालों को मजबूत बनाने में कलौंजी और मेथी बहुत कारगर होते हैं, साथ ही झड़े हुए बालों को भी जल्दी से उगाते हैं। तो उसके बाद मैंने यहाँ पर सात आठ पीसेस आंवला के ले लिए हैं। ये ड्राइड आंवला है, अगर आपके पास फ्रेश है तो आप यहाँ पर एक फ्रेश आंवला भी डाल सकते हो, एक से दो फ्रेश आंवला भी डाल सकते हो। तो यहाँ पर सात आठ पीसेस मैंने सूखे आंवले के ले लिए हैं जो कि हमारे बालों के झड़ने की प्रॉब्लम को दूर करता है, साथ ही असमय सफ़ेद हो रहे बालों को फिर से काला करने में मदद करता है। मैंने यहाँ पर एक रीठा लिया है, आप एक रीठा की जगह दो रीठा ले सकते हो, तीन रीठा ले सकते हो। इससे क्या होगा, मेहंदी लगाने के बाद आपको बालों में शैम्पू लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आपके बाल अच्छे से वॉश हो जाएंगे। साथ ही ये आपके बालों के झड़ने टूटने की प्रॉब्लम को दूर कर बालों को मजबूत और चमकदार बनाने में बहुत कारगर होता है। नेचुरल क्लींजर होता है हमारे बालों के लिए रीठा। तो मैंने एक डाला है, आप यहाँ दो तीन रीठा भी डाल सकते हो। उसके बाद मैंने एक यहाँ पर सिकाकाई लिया है, इसके छोटे छोटे पीसेस में कर लूँगी और एक सिकाकाई भी मैं यहाँ पर डाल दूँगी। अगर बहुत छोटे छोटे पीसेस आपके पास है तो आप यहाँ पर पाँच छः पीसेस ले सकते हैं।
तो इस तरह से शिकाकाई भी हमारे बालों के झड़ने टूटने की प्रॉब्लम को दूर करता है, बालों को असमय सफ़ेद होने से रोकता है, बालों को मजबूत बनाता है, बालों को लंबा और घना बनाने में बहुत हेल्प करता है शिकाकाई। तो ये सारी चीज़ें हमने डाल दी हैं गाइस। इसी आंवला, रीठा और शिकाकाई हमारे बालों को बढ़ाने में भी, बालों को स्ट्रॉन्ग बनाने में भी बहुत ही ज़्यादा कारगर होते हैं, हेयर फॉल को कंट्रोल करते हैं। इस तरह से अगर आप अपनी बा, अपने बालों में मेहंदी के लिए तैयारी करते हो तो आपके बालों के झड़ने की प्रॉब्लम बिल्कुल दूर हो जाती है। उसके बाद छः से सात यहाँ पर मैंने लौंग लिया है। लौंग सबसे ज़्यादा बेनिफिशियल है हमारे बालों को ब्राउनिश कलर देने में। और उसके बाद फ्रेंड लौंग का एक फ़ायदा और है, क्योंकि विंटर में हम ये हेयर पैक बना रहे हैं तो विंटर में जब भी आप हेयर पैक बनाते हो इस तरह से पाँच से छः लौंग या सात आठ लौंग आप, आप उसमें ज़रूर डालें। इससे आपको जो मेहंदी के कारण सर्द लगती है, सर्द लगने की प्रॉब्लम आपकी दूर होगी, आपको सर्दी जुकाम होने की प्रॉब्लम आपकी काफ़ी हद तक दूर हो जाएगी, क्योंकि लौंग गर्म होती है, लौंग की तासीर गर्म होती है, इससे आपको सर्दी और जुकाम नहीं होगा। इसलिए अगर आप सर्दियों में मेहंदी लगाना चाहते हो तो आप वहाँ पर सात आठ लौंग डाल सकते हो, इससे आपको सर्दी जुकाम नहीं होगा। ये आपको सर्दी जुकाम से भी बचाता है, बालों को कलर भी करता है, बालों की लंबाई को भी ये तेज़ी से बढ़ाता है, बालों की झड़ने टूटने की प्रॉब्लम को भी दूर करता है। तो फ्रेंड सारी चीज़ें हमने यहाँ पर ले ली हैं। डेढ़ बड़े गिलास मैंने इसमें पानी डाल दिया है, छोटा गिलास है तो आप दो ढाई गिलास भी यहाँ पर डाल सकते हो। उसके बाद मैंने इसको गैस पर उबलने के लिए रख दिया है। इसे मीडियम टू लो फ्लेम पर मैं लगभग दस मिनट के लिए पकाऊंगी। जब सारी चीज़ें यहाँ पर पक जाएंगी, अच्छे से गल जाएंगी, तब तक मैं इसको अच्छे से पकाऊंगी। तो फ्रेंड देख सकते हो आंवला हमारा बिल्कुल पककर इस तरह से बड़े बड़े पीसेस इसके हो गए हैं। तो ये जो हमारा वाटर है ये बिल्कुल बनकर तैयार है। तो फ्रेंड इसमें जितनी भी चीज़ें मैंने डाली हैं वो समय बालों को सफ़ेद होने से भी रोकती हैं, बालों को काला बनाती हैं, बालों की लंबाई को भी तेज़ी से बढ़ाती हैं, बालों को खूबसूरत कलर भी देती हैं। तो फ्रेंड मेहंदी को प्रिपेयर करने के लिए ये पानी हमारा बिल्कुल बनकर तैयार हो गया है। मैंने गैस को बंद कर दिया है और अब मैंने इसको ठंडा भी कर लिया है। तो इस तरह से इसको ठंडा कर लेना। आप चाहें तो थोड़ा इसको गुनगुना रख सकते हैं, क्योंकि सर्दियों में अगर आप मेहंदी बना रहे हैं तो आप थोड़ा गुनगुने पानी में ही मेहंदी को प्रिपेयर कर सकते हैं। तो इसको मैंने ठंडा कर लिया, उसके बाद मैं इसको छान लूँगी। तो फ्रेंड एक चाय छन्नी की हेल्प से हम ये पानी छान लेंगे। और इसमें जो भी इंग्रेडिएंट हमने डाले थे इसको हम बिल्कुल भी फेंकेंगे नहीं। आप चाहें तो इसे मिक्सी में डालकर अच्छे से पीस कर इसका फाइन पेस्ट तैयार कर लीजिए और इसे आप हेयर पैक की तरह लगा सकते हो या फिर फ्रिज में स्टोर कर दीजिए। आप इसे बनाकर आप बाद में जब भी आपको टाइम मिले तब आप लगा सकते हो, या फिर इस तरह से आप इसको मैश कर लीजिए। जैसा कि मैं चम्मच की हेल्प से इसको मैश कर रही हूँ, सारी चीज़ें अच्छे से पक चुकी है, इसको मैं चम्मच की हेल्प से मैश कर लूँगी। उसके बाद थोड़ा सा पानी डालकर मैं इसको छान लूँगी। इससे इसमें जो भी तत्व बचे हुए हैं वह सब हमें मिल जाएंगे। तो चम्मच की हेल्प से आप देख सकते हो मैंने बहुत अच्छे से इसको मैश कर दिया है। और उसके बाद थोड़ा सा पानी डालकर मैं इसको छान लूँगी ताकि इसमें जो भी प्रॉपर्टीज अभी बची हुई हैं वह सब हमें मिल जाएँ।
तो फ्रेंड आप चाहें तो इसे किसी कपड़े की हेल्प से छान सकते हैं, इसको इससे बहुत आसानी से इसके सारे पोषक तत्व आ जाएंगे, कोई भी चीज़ें वेस्ट नहीं होंगी। लेकिन मैं यहाँ पर चाय छन्नी की हेल्प से छान रही हूँ क्योंकि मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रही हूँ तो मैं अपने हाथों को इस समय गंदा नहीं कर सकती हूँ, इसलिए मैं चाय छन्नी की हेल्प से ही इसको छान लूँगी। तो थोड़ा सा पानी डालकर इसको, तो फ्रेंड मैंने इसको छान लिया है और अब हम हिना हेयर पैक अपना प्रिपेयर करेंगे। तो फ्रेंड पानी मैंने छान लिया, उसके बाद मैंने यहाँ पर एक आयरन पैन लिया हुआ है। आप चाहें तो मेहंदी को किसी प्लास्टिक के बॉल में या फिर स्टील के बॉल में या फिर कांच के बॉल में भी प्रिपेयर कर सकते हो। लेकिन अगर आपको बालों के असमय सफ़ेद होने की प्रॉब्लम है, आप अपने सफ़ेद बालों को फिर से काला करना चाहते हो या फिर आप अपने बालों में अच्छा कलर भी चाहते हो, साथ ही बालों के झड़ने टूटने की प्रॉब्लम को दूर करना चाहते हो, बालों को स्वस्थ रखना चाहते हो, तो आप आयरन पैन में हेना हेयर पैक को प्रिपेयर कर सकते हो। तो मैंने यहाँ पर नूपुर मेहंदी ली है, आप कोई भी मेहंदी ले सकते हो, नेचुरल मेहंदी आपको लेनी है, कलर वाली मेहंदी नहीं लेनी है। उसके बाद मेरे पास पहले से एक पैक का थोड़ा सा मेहंदी यहाँ पर बचा हुआ है, ये बिल्कुल नेचुरल है, मैंने इसको पंसारी की दुकान से लिया था। तो थोड़ा सा ये मेहंदी है, तो मैंने यहाँ पर अपनी ज़रूरत के अनुसार मेहंदी ली है। आपको जितनी आवश्यकता है उतनी आप मेहंदी यहाँ पर ले सकते हो, जितना आप अपने बालों में लगाते हो हमेशा, जितना आपके बालों में लगता है उतनी मेहंदी आप ले सकते हो। उसके बाद ये पानी हमारा जो तैयार है, इस चाय पत्ती वाले पानी की हेल्प से हम इस मेहंदी को तैयार करेंगे। तो थोड़ा-थोड़ा पानी हम इसमें डालते हुए इस हेयर पैक को तैयार करेंगे। बहुत सारा पानी हम एक बार में नहीं डालेंगे क्योंकि हमें, हम थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हैं तो जो मेहंदी की कंसिस्टेंसी है उसे हम अच्छे से समझ सकते हैं कि कितनी थिक मेहंदी हमें चाहिए। तो थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए मैं ये हेयर पैक तैयार करूँगी। बहुत सारा पानी एक बार में डालने से मेहंदी जो होती है वो पतली हो जाती है और ऐसे में फिर मेहंदी लगाने पर मेहंदी इधर उधर से गिरती रहती है, इससे हमारे कपड़े भी ख़राब होते हैं। तो इसलिए थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए मैंने मेहंदी तैयार कर ली है। तो हमारा हिना हेयर पैक बनकर रेडी हो गया है। अगर आपके बाल असमय सफ़ेद हो रहे हैं तो आप इस तरह से मेहंदी तुरंत ना लगाएं। इस तरह से मेहंदी को बनाकर आप इस लोहे की कढ़ाई में रात भर के लिए इस मेहंदी को ढक दीजिए और फिर सुबह आप इस मेहंदी को लगाइए। इससे मेहंदी में जो भी आयरन के तत्व हैं वह आ जाते हैं और इससे आपके बाल जो असमय सफ़ेद हो रहे हैं, इस तरह मेहंदी लगाने से आपके बाल धीरे-धीरे काले होने लगते हैं। तो इस तरह से मेहंदी को बनाकर आप पंद्रह दिन में एक बार अगर अपने बालों में लगाते हो तो आपके बालों की जो सफ़ेद होने की प्रोसेस है वो रुक जाती है और आपके सफ़ेद बाल भी धीरे-धीरे काले होने लगते हैं। तो नेक्स्ट चीज़ मैं यहाँ पर डाल रही हूँ कोकोनट ऑयल। अगर आप अंडा लगाना पसंद करते हो तो आप यहाँ पर एक अंडा डाल सकते हो, अंडे का वाइट एंड येलो पार्ट दोनों डाल सकते हो या फिर कोई एक पार्ट डाल सकते हो, या फिर दही के साथ आप हिना हेयर पैक तैयार कर सकते हो। इससे बालों में बहुत अच्छी कंडीशनिंग होती है, बालों के झड़ने की प्रॉब्लम भी दूर होती है, बाल और भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग और हेल्दी होते हैं। लेकिन मैं यहाँ पर दो चम्मच कोकोनट ऑयल डाल रही हूँ, इससे बालों में चमक बहुत अच्छी आती है।
कोकोनट ऑयल हमारे बालों के लिए बहुत बेनिफिशियल होता है, बालों को सिल्की भी बनाता है ये। तो मैंने सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया है और हमारा ये हीना हेयर पैक बनकर रेडी हो गया है। मैं इसको तुरंत ही लगा रही हूँ। अगर आप इसको वाइट हेयर के लिए हेयर पैक बना रहे हैं तो आप इसको ढककर ओवरनाइट ज़रूर छोड़ें, उसके बाद मॉर्निंग में आप इसको अच्छे से मिक्स करके लगाएँ। बालों में मेहंदी पैक लगाने से पहले आप अपने बालों को वॉश कर लें, शैम्पू कर लें, जिससे बालों में जो भी डस्ट है लगा है, जो भी ऑयल लगा है वो सब निकल जाए। पर मेरे बाल अच्छे से क्लीन है, मेरे स्कैल्प भी क्लीन है और कल की वीडियो मैंने जो ऑयलिंग बताई थी वही ऑयल मेरे बालों में लगा हुआ है, तो इसी पर मैं ये हीना हेयर पैक लगाऊँ।
लेकिन आप जब अपने बालों में मेहंदी लगाएँ तो बालों में ऑयल नहीं लगा होना चाहिए, क्योंकि ऑयल लगा होने से बालों में मेहंदी का जो कलर है वो थोड़ा कम चढ़ता है, इसीलिए बाल बिल्कुल अच्छे क्लीन होने चाहिए।
तो इस तरह से सबसे पहले मैंने बीच से शुरू किया है और बालों का छोटा छोटा सेक्शन लेते हुए मैं इससे मेहंदी अपने बालों में लगा रही हूँ। और आपको जैसे भी कंफर्टेबल होता है उस तरीके से आप अपने बालों में मेहंदी लगा सकते हो। हाथों से ज़्यादा कंफर्टेबल होता है, बट अभी मैं अपने हाथों को गंदा नहीं कर सकती, इसलिए मैं ब्रश की हेल्प से लगा रही हूँ। तो इस तरह से छोटे छोटे सेक्शन में आप बालों को लेकर मेहंदी लगाएंगे तो आपके बालों में बहुत ही खूबसूरत सा कलर आता है, बालों में बहुत अच्छी चमक आती है और बालों को पूरी तरह से इसका जो पोषण है वो मिलता है। तो इस तरह से थोड़े थोड़े बालों को लेकर मैं अपने बालों में मेहंदी लगा रही हूँ। अगर आप चाहते हैं आपके बालों में डार्कर कलर चढ़े तो आप यहाँ पर कॉफ़ी और चाय पत्ती का पाउडर और डाल सकते हैं, जिससे आपके बालों में डार्क कलर आएगा। तो मैंने अपने बालों में अच्छे से मेहंदी लगा ली है, आगे और पीछे मैंने पूरी तरह से अपने बालों को मेहंदी से कवर कर लिया है। तो आप चाहें तो यहाँ पर शावर कैप इसके बाद लगा सकते हो या फिर वेजिटेबल पॉलीथीन लगा सकते हो। इससे जो हो, इससे आप कंफर्टेबल रहेंगे, कहीं भी मेहंदी इधर उधर लगेगी नहीं और आपके बालों में अच्छा सा कलर भी आएगा। आपके लिए हीना हेयर पैक और भी बेनिफिशियल हो जाता है। तो अगर आप कंफर्टेबल हैं तो आप यहाँ पर शावर कैप या वेजिटेबल पॉलीथीन लगा सकते हैं। तो मैंने मेहंदी को लगा लिया, इसके बाद मैं तीन घंटे के लिए इसे अपने बालों में ऐसे ही छोड़ दूँगी। और रीठा अगर आप इसमें डालते हो तो आपको शैम्पू लगाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती, आपके बाल अच्छे से वॉश भी हो जाते हैं। तो तीन घंटे बाद गाइस मैंने अपने बालों को धुल लिया है और आपने मेरे बालों में कलर देख सकते हो। मेरे बाल जो वाइट हैं उस पर भी अच्छा कलर आया है और कहीं कहीं पर मेरे बाल वाइट है, ज़्यादा वाइट नहीं है, पर अच्छा कलर आया। आप देख सकते हो एक बाल दिख रहा है यहाँ पे और बाकी के मेरे बालों पर भी बहुत ही अच्छा खूबसूरत सा कलर आया। अभी मेरे बाल गीले हैं, पूरी तरह से सूखे भी नहीं हैं। तो कलर आप देख सकते हो, बहुत अच्छी चमक आ रही है मेरे बालों में। तो इस तरह से गाइस अगर आप मेहंदी लगाते हो तो आपके सफ़ेद बाल भी धीरे धीरे काले हो जाते हैं, बाल बालों का झड़ना बिल्कुल ही बंद हो जाता है। बाल बहुत ही मजबूत और चमकदार होते हैं, बहुत ही सॉफ्ट और सिल्की फील होते हैं।
इतना ही नहीं फ्रेंड, बालों की लंबाई भी इस नुस्खे से बढ़ती है। तो I hope कि गाइस वीडियो पसंद आया। पसंद आया तो लाइक शेयर चैनल सब्सक्राइब जरूर करें। और आपका कोई सवाल है तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, take care, bye bye.